यह है दोस्तो Realme 12X 5G जो कि आपको 12,000 की नीचे बहुत कुछ प्रोवाइट कर रहा है और फर्स्ट लुक भी आप देख सकते हैं वैसे इस वीडियो में मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूँगा इस डिवाइस को ले करके बस वीडियो को दबा के लाइक जरूर कर देना तो यह है दोस्तो Realme 12X का बॉक्स जिसके अंदर अगर आप उपन करोगे न तो सब कुछ आपको दिया गया है लाइक आप देख सकते हैं यहाँ पर से पेपर वर्क्स है, सिमेजेक्टर पिन दिया जाता है साथ इसाथ Type A, 2, Type C का केबल आपको मिल जाएगा और एक 45W का एडप्टर भी दिया गया है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर से Type A का पोर्ट है तो आप इसको कनेट करके फास्ट चार्ज कर सकते हैं और इस फोन के अंदर आपको 5000W की बैटरी मिलती है तो कंपनी ने क्लीम किया है कि 30 मिनिट के अप्रॉक्स के completely चार्ज हो जाएगा फोन का फर्स्ट लुक भी आप क्लिरली देख सकते हैं दोस्तों और इसको मैं जब आउटडोर ले जाकर के शूट किया था उसका भी एक सैंपल में आपको दिखार हो भाई लुक वाइस काफी अच्छा लगता है यह जो कैमरा रिंग है ना यहाँ पर जो आप देख पा रहे हो यह जिनरली रियल मी 12 में आपने नोटिस किया होगा और यहाँ पर से यह जो टेक्चर है इसको आप फील भी कर सकते यह मुझे काफी अच्छा लगा वैसे हाँ एक केस भी आपको दिया गया है जो कि अच्छी क्वालिटी का है और इसको अगर आप लगाते भी है ना तो खुबसूर्ती आपकी बिल्कुल खराब नहीं होगी यह चीज मुझे काफी अच्छा लगा चलो इसको टेस्ट करते हैं कि कितना वेट का यहाँ पर निकल के आता है तो फोन काफी जादा हलका ही एक तरीके से क्योंकि बड़ी स्क्रीन है यहाँ पासे 5000 इमिज की बैटरी उसके इस आपसे हम आपको बता रहे है और वैसे दो कलर्स में आपको मिलता है हमारे पास यह जो पॉपल कलर वाला है वो वेरियंट आया था है एक ग्रीन टाइप का भी आपको मिलता है उसको भी आप चौह तो बाई कर सकते हैं और एक अच्छी बात यह भी है कि आपको फ्रेंट में यह जो आप देखरो ना कि स्क्रैज गाड़ भी इन्होंने लगा करके दिया जो की काफी अच्छी बात है तो look and in hand feel इस phone की मुझे काफी अच्छी लगी और company के recording अगर मैं data share करूँ तो 7.69 mm के thickness के साथ ही आएगा और यह पूरी तरीके से boxy design के साथ मिलता है कहीं से भी यहाँ पस है ना मुझे यह crack यह सब का sound नहीं आ रहा है और यह phone है मतलब काफी जादा अच्छा tough है यहाँ पसे realme की branding भी आपको देखनी को मिल जाती है दोस्तों और यह जो portion आप देख रहे ना यह थोड़ा सा आपको feel होगा तो अगर आप touch करोगे तो यह चीज आपको feel होगा और साथी साथ यह जो है ना पूरी तरीके से matte finish के साथ आता है और जहांत अगरी बात दोस्तों इसके physical overview को ले करके तो पीछे के तरब से आपको dual camera का setup मिलता है 50MP का main camera है और 2MP का एक sensor और मिलता है यहाँ पर से flashlight दिया गया है बाकी realme की branding है 5000 mAh की battery आपको मिलती है left side के तरब से clean है और नीचे की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं 3.5M jack है main microphone है type C का port है और यहाँ पर से speaker के vents मिलते हैं अच्छी बात यह है कि आपको dual speaker का भी support दिया जाता है जो कि 12,000 की नीचे अगर आप देखते हैं secondary noise cancellation है secondary speaker है और यह है यहाँ पर से SIM tray और यह है hybrid slot तो दो SIM card एक साथ लगा सकते हो या एक SIM card एक memory card लगा करके भी use कर सकते है जो कि काफी अच्छी बात है front की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं एक punch hole दिया गया है जहाँ पर से 8MP का selfie shooter दिया जाता है दोस्तों आपको panda glass का protection मिलता है details आप देख सकते हैं हमने HDR video playback किया है तो यहाँ पर से details अच्छे देखने को मिलते हैं और कहीं पर भी frame drop नहीं हो रहा है जो कि मैं notice कर सकता हूँ दोस्तों और हमने sunlight में भी test किया था है इसकी जो visibility है वो काफी सही आपको देखने को मिलती है तो price के हिसाब से अगर आप इसके display को देखते हैं तो आपको यह काफी अच्छा experience करा देगा और refresh rate की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं यह switch करता हूँ दिख जाएगा तो refresh rate काफी अच्छे से काम करता है जहाँ अगर ही बात दोस्तों software experience कर तो यह आपको Android 14 में रन होता हुआ दिख जाएगा और security patch यह सब भी देख सकते हूँ आप latest software update भी आया था इसके अंदर और वैसे यहाँ बस है यह आपको realme UI की layering के साथ देखने को मिलेगा कुछ blood waste definitely आपको मिलेंगे जो कि आप देख सकते हैं तो थोड़ा time लगा करके आपको इनको uninstall करना पड़ेगा और उसके बात clean experience आप expect कर सकते हैं जानत अगर ही बात software optimization की तो वो सब चीज मैंने check किया भाई तो यह तो आपको काफी अच्छा experience करा देता है और दो साल का आपको OS update मिल जागा तीन साल का आपको security update मिल जागा इस phone के अंदर इसके लावर दोस्तों इस phone के अंदर आपको air gesture का भी option देखने को मिल जाता है अब speaker की बात कर लेते हैं तो आपको dual speaker देखने को मिलता है इस phone के अंदर यहाँ पर से हम output आपको सुनाएंगे और एक चीज आप देख सकते हैं कि ultra volume mode भी option आपको मिलता है बट मैं यहाँ पर से 100% में इसको switch करके आपको सुना देता हूँ तो audio तो काफी जादा loud है और यह चीज मुझे काफी अच्या लगा budget smartphone में आपको dual speaker दिया जा रहा है जो की मतलब एक तरीके से तारीफ करने वाली बात तो रहेगी ही दोस्तों और एक चीज मैंने notice किया कि जो यहाँ पर end display fingerprint scanner है उसका भी test में आपको करके दिखा दिता हूँ वैसे क्लिक किये हैं वो आप यहाँ पर clearly देख सकते हैं अगर मैं आपको roughly बता हूँ budget के हिसाब से अगर आप देख रहे हो तो उसे हिसाब से आपको experience अच्छा मिलेगा कभी-कभी थोड़ा सा over यहाँ पर से whiteness add हो जाती है पर अगर आप सही से picture क्लिक करोगे तो भाई details काफी अच्छे निकल करके आ जाते हैं और background भी जो यहाँ पर dynamic range wise अगर आप देखते हो तो वो भी काफी अच्छा निकल के आता है यही पर से दोस्तों अगर हम video graphic की बात करते हैं तो मैं आपको दिखा देता camera से आप 1080 30fps पर शूट कर सकते हैं front camera से भी आप 1080 30fps पर शूट कर सकते हैं जो भी sample हमने record के थे वो मैं आपको दिखा देता हूँ और यह है दोस्तों का front camera का video sample footage नॉर्मली मैं जो अपने hand है उसको stretch किया हुआ हूँ और इस तरब से sunlight आ रहा है background किस तरीके से expose हो रहा है post production कै audio की quality कैसी है सब चीच का judgment आपको काफी हद तक मिली गया होगा इस sample को देखने के बाद और यह दोस्तों realme 12x के back camera का video sample footage आप देख सकते हैं मैं चल करके recording कर रहा हूँ किस तरीके से focusing हो रहा है उसका भी अंदाज़ा आपको मिल रहा होगा और कुछ इस तरीके से long distance के जो object ह आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर exposure shift किस तरीके से हो रहा उसका भी अंदाज़ा आपको मिल रहा होगा तो आपने बहुत सारे pictures तो देख लिए होंगे दोस्तों मैं इतना बोल सकता हूँ कि भाई इसकी जो camera quality आपको मिलती है main camera इसका काफी अच्छा दिया जाता है और हा आप आएगा and to do score आप देख सकते हैं चार लाग के ऊपर कर निकाल करके देता है हमारे पास 6GB model है इसके लाबा जो read and write speed निकल के आया था वो है UFS 2.2 के आप से अच्छा है और geekbench scores भी आप यहाँ पर से check कर सकते है और BGMI के अंदर दोस्तों यहाँ पर से अगर आप graphical settings देखने को मिलता है हाला कि मैंने इस setting में भी play करके देखा था लेकिन कहीं कहीं थोड़े से zitters आ रहे थे तो मैंने थोड़ा सा setting को कम करके यहाँ पर play के आप है results काफी अच्छे निकले थे और game यहाँ पर से playable है तो budget के हिसाब से अगर आप एक phone देख रहे थे तो definitely आप इ मिलता है उसका test जो हमने किया था वो भी आपको मैं दिखाता हूँ भाई अच्छा result निकाल करके देता है calling करने के यहाँ पर से आपको google का dialer मिलता है तो सामने आले को पता चलेगा तो उसके लिए आप o dialer को install करके use कर सकते हैं and proximity sensor dedicated है यह काफी अच्छे से काम करता है जो क अगर आप 8GB variant करीद होगे तो आप maximum 8GB तक जा सकते हो और sensors की बात करते हैं दोस्तों तो सारे useful sensors यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते है इस phone के अंदर तो मैंने आपको realme 12x के बारे में सब कुछ बता दी आप देखो यह 3 variant में आएगा 4GB RAM 128GB के साथ 6GB RAM 128GB के साथ 8GB RAM 128GB के starting कीमत जो इसकी रहेगी वो होगा under 12,000 with all the offers तो आप देख लेना link description box में मैंने दे दिया है अब देखो यह जो phone है यह आपको buy करना चाहिए या फिन है तो इसके 2-3 reasons जरूर रहेंगे अगर आपका बज़र बहुत कम है अगर आपको एक good looking device करीदना है Android 14 आपके लिए important रख जाता है साधिजाद 45 watt का adapter जो कि आपको box के अंदर दिया गया है यह इस phone को 50% around 30 minute में charge कर देगा वो भी इसका एक USB हो जाता है दोस्तो और इसके अलावा यहाँ पर से आपको 120Hz refresh rate यह सब भी मिल जाता है full HD panel है वो सारे चीज भी आपको अच्छे दिया जाते है gaming आप decent level पे experience इस phone में भी निकल के आ जाएगा camera experience भी मैंने आपके शार शेयर किया आपको कुछ-कुछ जगहों पे थोड़ा-mोड़ा white extra देखने को मिल जाएगा बट इन sort अगर मैं आपको मतलब कितम sort में conclude करके बता हूँ भाई तो camera experience इसके again काफी अच्छे रहते हैं अगर आप price के ह आप से देखते हैं तो आप इस phone को देख सकते हैं बाकी हाँ कुछ comparison वीडियो तो आई जाएगा चैनल पे तो उसको भी आप refer कर ले न बाकी अगर आपके मन में कोई doubt होगा comment करके हमसे पूछ सकते वीडियो अच्छा लगा like share and subscribe करके जाना so thanks a lot for watching